अब इन कमांडों से बचना ना मुंकिन है CRPF ने साफ शब्दों में कह दिया है कि पुल्वामा में हुए आतंकी हमलों का बहुत जल्द बदल ले में ना ही जिम्मेदार लोगों को छमा किया जाएगा ना ही कभी ये हमला भूला जाएगा इस बात से यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि इस बार का बदला लेने का काम CRPF के कोब्रा कमांडों को दिया जा सकता है इस समय ये कमांडो उन आठ स्पेशलाइस्ट फोर्सेज में से एक है जिने हर महौल में लड़ने की ट्रेनिंग दी जाती है अपने रंग रूप में माहिर कोब्रा कमांडो बिना खाना पिना बिना किसी बाहरी मदद के बारा दिनों तक रह सकते हैं कड़ी प्रसिक्षन के बदौलत ये गोरिल्ला वार में भी माहिर हैं और इनकी यही खुबी उरी हमले के बाद नजर आई थी क्यूंकि सर्जिकल स्ट्राइक करने वालों में कुछ कोब्रा कमांडो भी थे सुरक्षा एजेंसियों के द्वारा तमान जिलों में पुल्वामा के आवंति पूरा में हुए आतंकी हमले के बाद रेड अलर्ट जारी कर दिया है जिसके अनुसार दक्षिनी कश्मीरी के सैन प्रतिस्ठानों, बिएसेफ, सी आर पिएफ और राज्ज पुलिस के शीवरों और पुलिस लैंस की सुरक्षा बढ़ा दी गई है इसके साथ ही कई जिलों में सुरक्षा के मद्दे नजर इंटरनेट सेवाओं और अफवाओं को रोकने पर पाबंदी लगा दी गई है एक जनकारी के मताबिक सभी जवानों को सेना ने सीमा रेखा से सटी हुई सभी फॉरवर्ट पोस्ट पर सतकर्ता बरतने को कहा गया है और इसके साथ ही जम्मू काश्मीर के अंतररास्टिय रेखा पर बीएसेफ के जवानों को किसी भी घटना के स्थिती में सख्त करवाई करने के निर्देश दिये है जम्मू काश्मीर राजमार्क पर हुई आतंकी घटना के बाद फिलाल आवजा ही रोक दी गई है इसके साथ ही निर्ख्षन के लिए CRPF, सेना और पुलिस की टीमों को हाईवे पर लगा दिया गया जैहिंद